हेलो दोस्तों, welcome to CENTUM Academy YouTube channel, जहां पे हम आपके लिए लेके आते हैं हर दिन एक नया सवाल in art of problem solving. तो दोस्तों आज का सवाल है सॉल्यूशन ऑफ ट्रायंगल्स पे। तो आइए सबसे पहले पढ़ते हैं सवाल है क्या। An equilateral triangle is filled to the max with n rows of congruent circles. तो यहाँ पे आपके सामने एक फिगर दर्शाया गया है जहाँ पे एक इक्विलैटरल Triangle है जिसमें कुछ circles, congruent circles means circles of equal radius, तो सर्कल्स ऑफ इक्वल रेडियाई से भरा गया है इस Triangle को। तो दोस्तों यहाँ सवाल क्या है आखिरकार देखते हैं। सवाल है what is the limiting case of the area of the circles to area of the triangle as n tends to infinity. तो अगर आपके पास एक ऐसा Triangle है जिसमें आपको infinite number of congruent circles भरने की इजाज़त है, तो what is the ratio of the area of the circle to the area of the triangle as n tends to infinity. और ये रेशियो आपको दिया गया है पाई रूट थ्री बाई के, और के की वैल्यू यहाँ पे निकालनी है। तो चलिए दोस्तों आइए सबसे पहले समझते हैं इसके डायग्राम को थोड़ा मोर डिटेल में। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि आपके पास जो सर्कल्स हैं उसकी जो संख्या है वो अर्थमेटिक प्रोग्रेशन से इंक्रीज कर रही है। तो पहले रो पे आप देख पा रहे हो कि यहाँ पे एक सर्कल है, दूसरे रो पे आप देख पा रहे हो कि यहाँ पे दो सर्कल है, तीसरे पे तीन, चौथे पे चार, ठीक है। तो इससे तो ये पता चल जा रहा है कि जो आप सर्कल्स भरते जा रहे हो उस Triangle के अंदर वो स्टार्ट कर रहा है एक सर्कल से, दो सर्कल से, तीन सर्कल से, और अगर आपके पास n rows of such circles बन रहे हैं तो आपके लास्ट रो में एन सर्कल बन के आएंगे। चलिए बहुत अच्छी बात है। अब मैं थोड़ा क्या करूंगा, मैं जो साइड से चिपके हुए सर्कल्स हैं रो नंबर एन में जो आपको सर्कल दिख पा रहे हैं इनकी डायग्राम मैं थोड़ा और डिटेल में बनाना चाहूंगा दोस्तों। तो आइए देखते हैं इनको थोड़ा सा और डीपली। तो दोस्तों यहाँ पे आपके सामने फिगर में मैंने एनथ रो बना दिया है और इस रो में हमारे पास एन सर्कल्स मौजूद हैं। जी हाँ, अब देखिए दोस्तों सबसे पहले इंपॉर्टेंट बात तो ये है कि अगर मैं प्रत्येक सर्कल का रेडियस are मानता हूं, राइट, तो चलिए मान लीजिए इसका रेडियस are है, ठीक है, और let's say मैं इसका साइड नेम कर देता हूं बी और यहाँ पे सी, और let's say the foot of the perpendicular drop from the centre of this circle is M, और यहाँ पे एक छोटा सा Triangle मैं बनाता हूँ, राइट। आपको दिख रहा होगा यहाँ पे एक छोटा सा Triangle बन के आ रहा है, B C M, C being the centre, ठीक है। तो मैं कह सकता हूँ क्या कि ये जो एंगल होगा वो होगा 30 डिग्री के बराबर, क्योंकि ये पूरा एक इक्विलैटरल Triangle है, सो पूरा का पूरा एंगल 60 डिग्री था, बट यहाँ क्योंकि हमें हाफ ऑफ the angle दिख रहा है तो ये एंगल हो जाएगा 30 डिग्री के बराबर। जी हाँ, ये 30 डिग्री होगा क्योंकि अगर आप उसी प्रकार से यहाँ पे एक Triangle कंप्लीट करोगे तो ये दोनों ट्रायंगल्स कॉन्ग्रुएंट होंगे, तो प्रत्येक को 30 30 तो होना ही पड़ेगा। तो दोनों एंगल्स यहाँ पे 30 30 हो जाएंगे। हालांकि हमें ऊपर वाले Triangle के एंगल की ज़रूरत नहीं है, तो मैं उसे हटा दूंगा ताकि हमारा डायग्राम थोड़ा सा साफ दिखे। तो दोस्तों यहाँ पे जो बी एम लेंथ होगा वो क्या होगा, तो बी एम लेंथ होगा वो होगा R divided by tan of 30 degree. Simple सा यहाँ ट्रिग्नोमेट्री लगा सकते हैं that R divided by B M will be tan 30 degree, so B M becomes R by tan 30 degree which is root of three R, ठीक है। क्या मैं कह सकता हूं उसी प्रकार से अगर हम लोगों ने यहां पे भी एक Triangle बनाया होता तो इस यहां पे भी let's say इसको मैं एन मानता हूं, तो सी एन की लेंथ भी उतनी ही होती, करेक्ट। तो सी एन की लेंथ भी होती रूट थ्री आर. तो आप यहां सोच रहे होंगे कि मैं बी एम और सी एन की लेंथ आखिर निकाल क्यों रहा हूं। दोस्तों उसके पीछे यह कारण है कि मैं एक्चुअली बी सी का लेंथ निकालना चाहता हूं। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा एक्सपेक्टेशन है बीसी लेंथ निकालने का। तो दोस्तों डायग्राम से आपको दिख रहा होगा कि जो पूरा का पूरा बीसी लेंथ है that will become B M plus N C plus plus दोस्तों यहाँ पर ध्यान से सुनिएगा प्लस एम एन। जी हाँ, तो बी एम, एन सी और एम एन, इन तीनों के लेंथ को आप जोड़ दें तो हमारा side of the equilateral triangle निकल के आ जाएगा। और आखिरकार हमें साइड चाहिए ही क्यों, क्योंकि अगर हमारे पास इक्विलैटरल Triangle का साइड लेंथ होगा तो हमें उसकी एरिया निकालने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो बेसिकली इक्विलैटरल Triangle के एरिया को निकालने के लिए ही हमें side length of the equilateral triangle चाहिए होगा। तो दोस्तों आइए समझते हैं एनसी को थोड़ा डिटेल में। तो दोस्तों आइए समझते हैं थोड़ा एमएन को थोड़ा डिटेल में, क्योंकि बीएम और सीएन, माफ कीजिएगा यहां पे मैं सीएन लिखना चाहूंगा क्योंकि मैंने ऑलरेडी सीएन लिखा हुआ है एक्सप्रेशन में। तो बीएम और सीएन हमें ऑलरेडी मालूम है रूट थ्री आर ईच, ठीक है। तो ये दोनों तो root three R plus root three R होंगे, ठीक है। एमएन कितना होगा, देखिए एमएन को बनाने के लिए हमें चाहिए होगा ये आर और ये आर, और जो बीच में जितने भी सर्कल्स बन के आएंगे, जो एन माइनस टू सर्कल्स बन के आएंगे। दोस्तों देखिए एन माइनस टू क्यों? क्योंकि पहला सर्कल और आखिरी सर्कल हम छोड़ रहे हैं, क्योंकि वहां से हमें सी एन और एक आर मिलेगा और पहले वाले सर्कल से हमें बी एम और एक आर मिलेगा, तो बीच में जो बचा एन माइनस टू सर्कल वो कंट्रीब्यूट करेंगे टू are each. जी हाँ, टू are each, क्योंकि सबके जो डायमीटर्स होंगे वो एडअप होंगे। जी हाँ, तो हमारे पास जो एक्सप्रेशन बनेगा एम एन का वो बनेगा n minus two into two r plus ये दोनों जो आर मैं आपको यहाँ पे टिक मार्क से दिखा रहा हूं, तो प्लस टू are एक एडिशनल बन के आएगा। जी हाँ, तो ये बन गया हमारा side length of the equilateral triangle. तो आइए इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लेते हैं। तो इसको सिंप्लीफाई करने से हमें मिलेगा, ठीक है, चलिए, तो अगर साइड लेंथ मालूम है तो area of the equilateral triangle क्या होगा? एक area of the equilateral triangle होता है root three by four into side length square. जी हाँ, तो इसकी वैल्यू हो जाएगी root three by four r square two root three plus two n minus two the whole square. यहां तक तो आशा करता हूं कि कोई दिक्कत की बात नहीं आई होगी। अब चलिए दोस्तों, क्वेश्चन में क्या पूछा गया है? क्वेश्चन में पूछा गया है the area of the circles divided by area of the triangle when n is tending to infinity. तो एरिया ऑफ द सर्कल्स क्या होगा? एरिया ऑफ द सर्कल्स, आइए यहां पे लिखते हैं हम area of the circles. Area of the circles, सारे सर्कल्स का जो कंबाइंड एरिया है वो क्या होगा? तो दोस्तों पहले रो में तो पाई आर स्क्वायर है, दूसरे रो में टू पाई आर स्क्वायर होगा, तीसरे रो में थ्री पाई आर स्क्वायर होगा, और अगर यूं ही चलता रहा तो हमारे आखिरी रो में होगा एन पाई आर स्क्वायर. इसका यह मतलब है कि अगर आप पाई आर स्क्वायर कॉमन ले लें तो हमारे पास आएगा sum of natural numbers from one to n, जो कि साफ तौर पे हमें मालूम है हो जाएगा n n plus one by two pi r square. Okay, so this would become sum of the areas of all the circles that we have in the given expression. Okay, चलिए अब आइए, हमें चाहिए limiting case of area of the circles to area of the triangle. So area of circles divided by area of the triangle. तो एरिया ऑफ द सर्कल्स क्या होगा? तो एरिया ऑफ द सर्कल्स हम लोगों ने ऑलरेडी लिख रखा है pi r square n n plus one by two. Area of the triangle होगा root three by four r square two root three plus two n minus two the whole square. Okay, तो दोस्तों यहाँ पे कुछ कट्टम कुट्टिम होगी और दोस्तों यहाँ पे लिमिट नहीं भूलना चाहिए, हमें लिमिट है एन टेंडिंग टू इन्फिनिटी। तो आइए इसको फर्दर सिंप्लीफाई करते हैं। तो फर्दर सिंप्लीफाई के प्रोसेस में सबसे पहले तो आर स्क्वायर आर स्क्वायर काट देते हैं और जो कांस्टेंट टर्म्स हैं उनको भी थोड़ा एडजस्ट करने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पे हमें दिखेगा two pi by root three N n plus one divided by two root three plus two n minus two the whole square, limit of n tending to infinity. जी हाँ, अब दोस्तों क्योंकि ये दोनों क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशंस यहाँ पे हैं n में, तो हम लोग क्या करेंगे, इस क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशंस में हम लोग डिवाइड कर देंगे न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को n स्क्वायर से। तो इस पूरे लिमिट में हम लोग न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को n स्क्वायर से डिवाइड कर देंगे, क्योंकि the highest degree of n present in the numerator and denominator is actually a two. तो two pi by root three तो यहाँ पे मौजूद है ही, और अगर हम डिवाइड कर देते हैं एन स्क्वायर से तो एक एन तो कट जाएगा। तो बेसिकली मैं करना क्या चाह रहा हूँ, यहाँ पे इसको भी एन से एन स्क्वायर से डिवाइड कर रहा हूँ, और two root three plus two n minus two whole square इसको भी मैं एन स्क्वायर से डिवाइड कर रहा हूँ। जी हाँ, अब ये एन स्क्वायर आखिर करेगा क्या, आइए समझते हैं थोड़े और डिटेल में। तो यहाँ पे जो n है इस n से कैंसिल हो जाएगा और एक n जो बचेगा वो डिवाइड कर देगा n प्लस वन को, which will give you one plus one by n. And similarly if this n, if this n square enters the square, it will enter as a n. तो हमारे पास जो एक्सप्रेशन बचेगी वो कुछ इस प्रकार से दिखेगी। जी हाँ, now we all know that as n tends to infinity one by n will tend to zero. तो ये जितने भी सारे टर्म आपको दिख रहे हैं दोस्तों, ये जीरो बनने वाले हैं। जी हाँ, ये जीरो बन जाएंगे। इससे क्या होगा, हमारा जो आंसर आएगा वो सिंप्लीफाई होगा कुछ वन बाय टू स्क्वायर की तरह। ठीक है, तो ये बन जाएगा pi by two root three, pi by two root three. But हमारे पास जो आंसर है उसको क्वेश्चन सेटर ने कुछ अलग तरीके से दर्शाया हुआ है। उसको दर्शाया है pi root three by k, मतलब रूट थ्री ऊपर होना चाहिए। तो चलिए रूट थ्री ऊपर पहुंचाते हैं। तो रूट थ्री ऊपर पहुंचाने के लिए हमें रूट थ्री से मल्टीप्लाई भी तो करना पड़ेगा डिनोमिनेटर में। तो ये हमारे को देगा pi root three by two into three which is six, और यही तो है हमारा k का value. This is our k. So here the answer to the value of k is clearly a six. तो देखा दोस्तों आपने किस प्रकार से इन्होंने Triangle के साथ इन्फिनिटी बाय इन्फिनिटी का लिमिट लगा के एक बहुत ही सुंदर सा सवाल बनाया है। तो आशा करता हूं आपको सॉल्यूशन समझ में आ गया होगा और इस video के माध्यम से कुछ कंसेप्ट्स रिवाइज भी हो गए होंगे। Thank you so much for watching. Be safe, be healthy.